तीसरे Ashes टेस्ट से पहले ऑस्ट्रेलिया को लगा बड़ा झटका। Spinner Nathan Lyon Ashes series से हुए बाहर। Ashes Series के आखिरी 3 टेस्टों के लिए इंग्लैंड ने 2 खिलाड़ियों की छुट्टी की। रेहान अहमद और मैथ्यू पॉट्स को टीम से ड्रॉप किया। Virat Kohli समुद्र के किनारे वॉलीबॉल खेलते नजर आए। Ishan Kishan और अश्विन समेत कई खिलाड़ी मौजूद। South Africa chess player Jess से मिले Yuzvendra Chahal, सोशल मीडिया पर तस्वीर साझा की। भारत के बल्लेबाज पृथ्वी शॉ इंग्लैंड में घरेलू क्रिकेट खेलेंगे। नॉटिंघमशायर क्लब से डील साइन की। पृथ्वी शॉ दिलीप ट्रॉफी खेलने के बाद इंग्लैंड जाएंगे। काउंटी चैंपियनशिप और royal London one day cup खेलेंगे। गुरु पूर्णिमा पर उज्जैन पहुंचे उमेश यादव, बाबा महाकाल की पूजा अर्चना की। पत्नी तान्या के साथ भस्म आरती में हिस्सा लिया। एबी डिविलियर्स ने सूर्यकुमार यादव की तारीफ की, कहा सूर्या ऐसे शॉट लगा रहे हैं जो मैंने कभी नहीं लगाए। बांग्लादेश दौरे के लिए भारतीय वुमेन टीम का ऐलान। वनडे टीम में उमा छेत्री समेत 3 नए खिलाड़ियों को मिला मौका। अमोल मजूमदार को मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी। भारतीय विमेंस क्रिकेट टीम के चीफ कोच बन सकते हैं। Javelin World Championship को लेकर Neeraj Chopra ने कहा 90 मीटर की बाधा पार करने का कोई दबाव नहीं, फिटनेस पर फोकस रहेगा। एथलीट मुरली श्रीशंकर ने नीरज की तारीफ की, कहा Neeraj Chopra दुनिया के टॉप 5 एथलीट्स में से एक। फीफा वर्ल्ड चैंपियन अर्जेंटीना के गोलकीपर मार्टिनेज कोलकाता पहुंचे। एयरपोर्ट पर फैंस ने उनका जबरदस्त स्वागत किया। मार्टिनेज ने भारत की तारीफ की, कहा मैं उत्साहित हूं, भारत आना मेरा सपना था। 3 दिन तक भारत में रहेंगे मार्टिनेज। सीएम ममता बनर्जी और सौरव गांगुली से करेंगे मुलाकात। तैराक आर्यन नेहरा ने इतिहास रचा, पुरुषों की 800 मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में गोल्ड जीता। विमेन कैटेगरी में पोलैंड की ईगा स्वियातेक ने विंबलडन में जीता से आगाज किया। चीन की जू लिन को दी शिकस्त। सर्बिया के टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने विंबलडन की जीत के साथ शुरुआत की। अर्जेंटीना के पेड्रो काचिन को दी शिकस्त। सैफ चैंपियनशिप का फाइनल मुकाबला आज बंगलुरु में भारतीय टीम की कुवैत से होगी सीधी टक्कर। भारत के डिफेंडर संदेश झिंगन ने कहा कुवैत में से होगी कड़ी टक्कर, जीत का जताया भरोसा।